हलो एवरिबड़ी, वेल्कम टू माई चैनल आज हमें एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले है जो कि यह गेम रेकॉर्डिंग बहुत सारे वंदों बैको कमेंट में पूचते हैं, इंस्मा में पूचते हैं कि आप कौन सा रेकॉर्डर यूज करते हैं हम लोग साथ में देखते हैं, उस रेकॉर्डर का नाम है पस्पट प्स्प्रीन रेकॉर्डर और वो low end PC के लिए काफी जाद अच्छा recorder है और उसके features भी बहुत जाद अच्छे तो आजा हम लोग देख आउट करते हैं कि उसमें कौन से-कौन से features है तो यहाँ पर मैंने open कर लिया है past web screen recorder सबसे पहले मुझे इसका interface बहुत ही पसंद आया सिर्फ तीन बटन दिये गए बहुत सारे buttons दिये यूजलेस और इसका interface बहुत ही easy to use है उसके बाद जब हम लोग इसका drop-down पर click करते हैं सारे options मिल जाते हैं सारे settings मिल जाते है यहाँ पर general setting की बात करें तो सबसे पहला है frame rate, frame rate इसे 60 fps तक support करता है तो आपकी recording बहुत ही smooth होने वाली है उसके बाद हम लोग resolution की बात करें तो resolution भी यह 2K तक support करता है और अगर आपका low end PC है तो आप 720 या फिर 480 भी रख सकते हो जिससे आपका lag कम हो जाएगा और high end PC है तो 2K तक recording कर सकते हो आपको बतलब दोनों option मिल जाता है high end और low end के लिए output के लिए भी आपको low file type मिलती है MP4 और MKV और हाँ इस app के दो version है एक paid version एक free version है पर आपको मैं जित्ती भी यहाँ पे features दिखा रहा हूँ सारे के सारे free version में भी available है और अगर आपको इसका paid version buy करना है तो अब उसकी website विजिट कर सकते हो अभी उनका black friday का sale चल ला है तो उसमें आपको giveaway में पार्ट ले सकते हो और आप iPhone 13 तक जीट सकते हो तो paid version buy करना है तो उसकी link में description में और print comment दोनों में दे दूँगा वहाँ पे जाके आप check out कर सकते हो और यहां पर और features की बात करते हो आपको schedule recording का भी option मिल जाता है उससे आप आपने time set करके खुद recording start कर सकते हो stop भी कर सकते हो और यहां पर segment recording का भी option है जो लोग full gameplay record करते हो 15-20 minutes का वो यहां पर timer लगा सकते हो 30 minutes के बाद बंद हो जाएगा recording या फिर 20 minutes का बंद हो जाएगा तो लोग timer लगा सकते हो और full gameplay record कर सकते हो अपना यहां पर audio में आपको दो option मिलते हो input और output का मतलब आप लोग game sound भी record कर सकते हो अपना microphone का भी sound record कर सकते हो आप setup कर ले तो आप voice over अपने साथ ही कर सकते हो और अपना game का भी sound दिखा सकते हो उसके साथ साथ और recording start stop करने के लिए भी आपको यहां पर hot की मिल जाती है तो आप लोग customize करके खुद भी लगा सकते हो जिस यह की दबाओगे तुदा recording start हो जाएगा यह की दबाओगे recording stop हो जाएगा और main recording की बात करते हैं यहां पर दो option मिलते हैं आपको record screen और record game का record screen में आपका पूरा screen record होगा game के साथ साथ कुछ भी कर रहे हो यहां पर कुछ भी movement कर रहे हो mouse से तो वह सब कुछ record हो जाएगा game में और यहां पर उनोंने खुद का toolbar भी दिया हो है उसमें कुछ उटा सा आपको preview मिल जाता है पहले से क्या record हो रहा है तो आपको समझ में आ जागा कुछ recording में गड़बाड हो तो पहले इसको fast forward करते हो उसके बाद खोलते है अपना drop down menu और यहां पर आप लोग देख सकते हो नीचे आ गया है blue stack उसको select करोगे मतलब सिर्फ blue stack का जो अंदर कुछ भी हो रहा है गेम खेलो या कुछ भी कर रहे हो सिर्फ blue stack का screen ही record होगा और रेस्टो का background कुछ record नहीं होने वाला अभी हम लोग चेक आउट करते हैं gameplay कैसे record होता है और कैसा sound record होता है और अगर lag होता है कि नहीं होता और उपर आप लोग देख सकते हो preview tab में यहां पर में दिख गया कि game recording on हो चुकी है और आप स्क्रीन भी दिख रहा है चोटा सा तो यहां पर हम लोग training में जाते हैं और training म बिल्कुल नहीं हो तक तो आप लोग game खेल ले होगे आप crucial moment में फाइट चल रही है तो आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा सिर्फ f10 दबाओगे सिधा recording on हो जाएगा और f10 वापस दबाओगे सिधा recording off हो जाएगा recording करने के बाद अगर आप फाइल में जाओगे और यहां एडिट करके आराम से सीधा clip save कर सकते और export कर सकते वह भी real quality में बात करते हैं कि यह RAM कितना यूज करता है इतने सारे features इसमें तो यह RAM क्या यूज करता है क्योंकि अगर low end PC में ज्यादा RAM यूज करेगा तो obviously lag होने वाली recording तो कोई फाइदा ही नहीं तो हम लोग check out करते हैं क इसमें बहुत सारे features जैसा कि मैंने आपको दिखा और link description में भी है और पिन कमेंड में मिल जाएगी तो वहां से जाके upload कर सकते हो और अपना review दे सकते हो और मैं आपको मिलंगा next video में तब तक के लिए bye bye and take care